आज की वीडियो में बिना देरी किए हुए बढ़ते हैं अपने पहले टिप की तरफ, जो कि है स्वेटर जैकेट को फोल्ड करने से रिलेटेड। इसे आसानी से हम फोल्ड करके कैसे अपने अलमीरा वगैरह में रख सकते हैं, जिससे जगह भी कम घेरे और समय भी बचे और एनर्जी भी हमारी बचे। तो इसे जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है सेम उसी तरीके से आपको फोल्ड करना है। पहले हाफ फोल्ड कर दीजिए, फिर दोनों स्लीव को इकट्ठे रख के बीच से फोल्ड कर दीजिए और जो बचा हुआ स्वेटर का पार्ट है, इलास्टिक वाला पार्ट है, उसे अंदर की तरफ इन करके इस तरीके से आप अपने sweater, half sleeve, full sleeve, jacket वगैरह को भी सेम इसी प्रोसेस से आप फोल्ड करके रख सकते हैं, जिससे कि आपकी अलमारी में जगह तो कम घेरेगा है, साथ ही साथ आपकी एनर्जी भी बची रहेगी। बार-बार एक ही काम आपको नहीं करना पड़ेगा। आपका जो स्वेटर और जैकेट आप फोल्ड करके रखते हो इस तरीके से, वो खुलेगा नहीं, तो बार-बार आपको फोल्ड नहीं करना पड़ेगा। कोई एक कपड़ा निकाल रहा है तो आपका अगला कपड़ा भी ख़राब नहीं होगा। इस तरीके से आप इसे फोल्ड करके अपनी अलमारी में रखेंगे तो आपकी एनर्जी तो बचेगी, साथ में आपको बहुत अच्छा, अच्छा फील भी होगा कि हमने जो काम किया है वो बिगड़ा नहीं है। तो आप इस काम को इस तरीके से कर सकते हो। सेम इसी मेथड से आप ढेरों कपड़े फोल्ड करके अपनी अलमारी में सजा कर लगा कर रख सकते हैं। उम्मीद है कि आज की ये टिप आपको अच्छी लगी होगी। अगली टिप है स्वेटर को यहाँ पे मैं प्रेस करने वाली हूँ, उसी से रिलेटेड है। मतलब अगर ऐसा कोई कपड़ा आपके पास है जैसे कि पतले दुपट्टे हो गए या लेगिन वगैरह हो गई या फिर ऊनी कपड़े हो जाते हैं कुछ कपड़े जिनका हमें दिमाग में ये रहता है कि ये जल सकते हैं या प्रेस की हीट से ये ख़राब हो सकते हैं, तो उन कपड़ों को हम किस तरीके से प्रेस करें जिससे कि हमारे कपड़े ख़राब भी ना हों और हम उसे प्रेस करके आसानी से पहन भी सकें। तो उसके लिए एक सिंपल सा उपाय आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि मैं अपनाती आई हूँ, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप कर सकते हो कि आपके किचन में ज़रूर फॉइल पेपर होता ही होगा एल्युमिनियम वाला, क्योंकि लंच वगैरह सबके घरों में पैक होता है। तो आप उसे ले लीजिए एक टुकड़ा और इस तरीके से प्रेस पे आप इसे सेट कर दीजिए। अगर आपके पास इन केस फॉइल पेपर नहीं है तो आप कर सकते हो कि जिस भी कपड़े को आप इस तरीके से आपके दिमाग में है कि खतरा बना हुआ ये जल सकता है, उस पर आप न्यूज़पेपर रख कर भी प्रेस कर सकते हो। और फॉइल पेपर है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसे इस तरीके से प्रेस पे सेट कर दीजिए और प्रेस को ऑन करके आप आसानी से उन कपड़ों को भी प्रेस कर पाएंगे जिन्हें आप सोचते हैं कि ये ख़राब हो सकते हैं, ये जल सकते हैं या ये प्रेस पे चिपक जाएंगे। उन कपड़ों को भी आप आसानी से प्रेस कर सकते हो, आयरन कर सकते हो और पहन सकते हो। और ये टिप आप आजमा कर भी देख सकते हो।
अगली टिप है मार्टिन कोयल से रिलेटेड। क्या होता है, जब हम इसे खोलने लगते हैं तो इसे खोलने का एक ट्रिक है कि इसे आप बीच से पकड़ के इस तरीके से खोल लीजिए। जब कभी भी हमारे पास मॉडर्न स्टैंड नहीं होता, कोयल स्टैंड नहीं होता इसे जलाने के लिए, तो उसके लिए आप अपने बच्चों की जो दवाइयाँ वगैरह की जो शीशी होती है छोटी सी, जो बॉटल्स होती हैं ना, अक्सर वो खाली हो जाती हैं, जो इस टाइप की होती है छोटी सी, उसको आप ले सकते हैं इसे जला कर रखने के लिए। बस आपको ध्यान इसे रखना है, कोयल को सीधा नहीं, इस कोयल को उल्टा करके रखेंगी तो ये काफ़ी टाइम तक जलेगा और बिल्कुल भी लटक कर नीचे नहीं आएगा। अब बात आ जाती है कि ये इसका ढक्कन ख़राब हो सकता है या नहीं, तो जी नहीं, ये नहीं ख़राब हुआ क्योंकि ये टिन का होता है ना, एल्युमिनियम का होता है, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, जलता नहीं है, तो आप इसे रख सकते हो जलाने के लिए अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो। और जब भी हम इसे जलाते हैं तो क्या होता है कि हमें ज़रूरत होती है, हम रात में इसे जलाते हैं और सो जाते हैं, इसे बुझाने के लिए हम उठ नहीं पाते हैं, तो इसको कहीं ना कहीं आपको इसे बुझाना होता है क्योंकि पूरा कॉयल हमें नहीं जलाने की ज़रूरत पड़ती है। कुछ टाइम जलने के बाद ये मच्छर को ख़त्म कर देता है। तो इसे आप एक कॉइन रख दे सकते हैं, एक सिक्का रख सकते हैं, जहाँ पर भी इसे आपको एंड करना हो, जहाँ पर भी इसे बुझाना हो, वहाँ रखकर इसे आप जला सकते हैं। अगर आपके पास बॉटल नहीं है दवाइयों की तो आप ग्लास पर भी इसे रखकर उल्टा करके जला सकते हैं मार्टिन वगैरह को, ये जल जाएगा आराम से, स्टैंड की ज़रूरत नहीं। मेरी अगली टिप है, इस तरीके के कैरी बैग हमारे सबके घरों में मिल जाते हैं, तो इसे आप ले लीजिए और उसके बाद इसे बीच से बराबर में फोल्ड करके फिर इसे नीचे थोड़ा छोड़ते हुए आपको कट कर लेना है। क्योंकि कैरी बैग हम सभी के घर में मिल जाता है तो ये बिल्कुल भी हम नहीं कहेंगे कि हमारे पास ये कैरी बैग नहीं है, सबके पास होगा। तो आप इस तरीके से इसे कट कर लीजिए क्योंकि इसका बहुत ही बेहतरीन सा यूज़ आज की वीडियो में आप देखेंगे। हमने यहाँ पे कैरी बैग को काटा और फिर पलट के इससे मिक्सी में पहना दिया है क्योंकि ये हमारा जो इंस्टेंट सा मिक्सी का कवर जैसा कुछ तैयार हो गया है। इसको स्विच को निकाल दिया है एक कोने पे जहाँ से हम पकड़ के कैरी बैग को टांगते थे वहाँ से, दूसरे छोर से दूसरा जो खुला हुआ पार्ट है वहाँ से हमने अपने मिक्सी के तार को निकाल दिया है, बाकी को अंदर कर देंगे। और उसके बाद जहाँ कहीं भी आप अपने मिक्सी के मिक्सी को रखते हों वहाँ रख सकते हैं और इसे आसानी से आप यूज़ कर सकते हैं। इसके स्विच को ऊपर के हिस्से में आप इसे फोल्ड कर दीजिए और फोल्ड करके आराम से यूज़ कर सकते हो। मिक्सी का ऐसी चीज़ होती है ना जिसे हमें बार-बार यूज़ करना पड़ता है और लगातार यूज़ करने की वजह से ये अक्सर ही गंदा हो जाता है और हमें अक्सर साफ़ करना पड़ता है। तो इसे आप इस कवर को बना लेंगे जब, तो फिर आपका टाइम बचेगा, आपकी मेहनत बचेगी, रोज़ रोज़ आपको एक ही काम नहीं करना पड़ेगा। इसे ऊपर की तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर दीजिए और फिर मिक्सी जार लगा के कुछ भी आप ग्राइंड कर सकते हो। आसपास का जो मिक्सी का एरिया होगा वो बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और रोज़ रोज़ आपको एक ही काम बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। जब आपका यूज़ ख़त्म हो जाए ना तो आप इसको वैसे ही जैसे मैंने बताया था वैसे ही आप इसे पैक कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको खोल दिया, अभी ऊपर का पार्ट हमने थोड़ा बड़ा ही काटा है जिससे कि ऊपर ये पैक हो जाए इस तरीके से। उसके बाद कोई भी चीज़ ले लीजिए, चाहे किसी चीज़ से आप बांध दीजिए या फिर एक रबड़ बैंड लेकर आप इसके सिरे पे इस तरीके से लगा दीजिए, पैक हो गया ये आराम से।
हम तो भाई गृहिणियाँ हैं, हमें हर काम करना ही पड़ता है तो उस काम को थोड़ा आसान बनाने के लिए और फिर वो काम मुझे हमें ना करना पड़े, इसके लिए कुछ काम आप ज़रूर कर लीजिए। जैसे कि ये प्याज हम ख़रीद कर लाते ही रहते हैं घरों में तो क्या होता है इसका छिलका जब जिस भी बास्केट में रखो तो कहीं ना कहीं गिरता रहता है। तो जब भी आप प्याज ख़रीद के लाइए तो थोड़ा सा उस गट्ठर को, उस प्लास्टिक को जिसमें भी जाली में या फिर कैरी बैग में आप लेके आओ, थोड़ा सा उसे झटक पटक दीजिए तो छिलका अपने आप छूटने लगता है और जो एक्स्ट्रा छिलके प्याज में लगे हुए रहते हैं ना, वो निकल जाते हैं तुरंत के तुरंत। और फिर उसके बाद जिस भी बास्केट में, जिस भी टोकरी में आप प्याज को रखते हैं ना तो एक्स्ट्रा छिलके उसमें नहीं लगे रहते तो जिस भी जगह पे हम रखते हैं वो जगह उतनी गंदी नहीं होती। और एक्स्ट्रा प्याज का छिलका हमने अभी अभी निकाल दिया है तो फिर बाद में हमें उतना छिलना और मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। और अभी तुरंत के तुरंत ये सारे छिलके जो निकले हैं, हम इसे इकट्ठा करके डस्टबिन में डाल देंगे तो हमारा बहुत सारा टाइम भी बचेगा और बहुत सारी मेहनत भी बचेगी और हमारा जो टोकरी हमने रखी है प्याज की, वो उतना ज़्यादा गंदा नहीं होगा और उसके छिलके आसपास गिरेंगे नहीं। है ना कमाल की टिप? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ़। बर्तन धोना ठंडक में कितना झंझट भरा काम होता है, ये किसी को बताने वाली बात नहीं है। गर्मियों में तो फिर भी हम फटाफट काम कर लेते हैं, लेकिन ठंडक में उतना हमारा हाथ ही नहीं चलता है। और सर्दियाँ आ गई हैं, बर्तन हर कोई धोता होगा, जिनके घर में काम वाली बाई नहीं आती होगी वो लोग तो धोते होंगे। तो मैं क्या करती हूँ, जब मैं पूरा बर्तन खंगाल कर रख लेती हूँ तो उस पर मैंने यहाँ पे गर्म पानी करके इस तरीके से डाल दिया। ये मेरा डेली का प्रोसेस है, मैं ऐसे कर लेती हूँ क्योंकि भाई हमें अपनी भी उतनी ही केयर करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जितनी हम दूसरों की करते हैं। अब जब मैंने यहाँ पे गर्म पानी डाल दिया सारे बर्तनों पे तो आप देखेंगे कि फटाफट से कितने भी बर्तन हम जल्दी जल्दी मांज सकते हैं, जल्दी जल्दी धुल सकते हैं, साफ़ कर सकते हैं, उतना टाइम नहीं लगेगा। और हमारा हाथ भी थोड़ा सा गर्म हो जाता है, बर्तन भी गर्म हो जाता है तो चिकनाई वगैरह भी अच्छे से छूट जाती है और हाथ में गर्माहट आ जाती है और हमारा काम भी फटाफट हो जाता है। उतना टाइम नहीं लगता जितना कि हमें जब हम उसमें गर्म पानी डाल के नहीं धुलते, नहीं मांजते तो लगता है, क्योंकि अभी क्या होता है चिकनाई वगैरह बर्तनों में चिपक जाती है ठंडक में, उतने अच्छे से नहीं छूटती। तुरंत के तुरंत अगर आप बर्तन धुलते हो चलो तो ठीक है, लेकिन अगर एक दो घंटे बाद हम धुलते हैं तो फिर ये दिक्कत सबको आती है, बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो ये तरीका आप, आप आजमा कर थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे बर्तनों में तो खंगालने के बाद बस मेक श्योर इतना ही है कि तुरंत आप मत डालिए जब जूठे बर्तन वैसे ही पड़े, थोड़ा थोड़ा खंगाल के उसके बाद जब डालेंगे तो ऐसे आप जैसे मैं कर रही हूँ वैसे करते जाएंगे तो आपका काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये तरीका आप आजमा कर देख सकते हो। मेरी यही कुछ वीडियो थी आज की टिप्स की। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो ज़रा भी आप लोगों को मेरी पसंद आती होगी तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। और मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि मेरे बेटे की तबीयत ठीक नहीं है, तो आप लोग ज़रूर प्रार्थना कीजिए कि वो जल्दी से ठीक हो जाए और मैं फिर से वैसे ही कंटिन्यू वीडियो लेकर आ सकूँ आप लोगों के लिए, जैसे पहले लेकर आती थी, क्योंकि मेरे वीडियोस में काफ़ी गैप हो रहा है। इसका यही कारण है कि मेरे बेटे की तबीयत ठीक नहीं है। चलिए बाय बाय।